नमस्कार दोस्तों, welcome to success drift. कुछ लोग अपने विश्वास को और सशक्त बनाने के लिए कॉर्पोरेट जॉब को हमेशा के लिए अलविदा कह देते हैं और अपने सपनों को पूरा करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। इसी की मिसाल है Zerodha के को फाउंडर और सीईओ nithin kamath. इनका मानना है कि जीवन में चमत्कार नहीं, मेहनत काम आती है और आगे बढ़ने के लिए खुद पे विश्वास होना जरूरी है। और आज हम इनकी स्टॉक ब्रोकरेज कंपनी Zerodha की सक्सेस स्टोरी और बिजनेस मॉडल के बारे में जानेंगे। Zerodha एक ऐसी कंपनी है जिसने ट्रेडिंग को बिना किसी बाधा या रुकावट के संभव बनाया है। Zerodha नाम दो शब्द जीरो और रोधा से मिलकर बना है। यहाँ रोधा एक संस्कृत शब्द है जिसका मतलब है बाधा या रुकावट, इसलिए Zerodha का मतलब है जीरो बैरियर या फिर नो बैरियर। और कंपनी का टैगलाइन भी है द फ्री ट्रेड जोन। और यह भारत की सबसे पहली डिस्काउंट ब्रोकरेज कंपनी है। Zerodha ने केवल पाँच लोगों की टीम के साथ अपनी यात्रा की शुरुआत की और आज इसमें बारह सौ से भी अधिक लोग काम कर रहे हैं। nithin kamath और nikhil kamath, इन दो भाइयों ने अपने यूनिक आइडिया और टेक्नोलॉजी के साथ इस startup को इस ऊंचाइयों तक पहुंचाया है कि आज Zerodha भारत का नंबर वन स्टॉक ब्रोकर है, जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और सबसे बड़ा ऑनलाइन ब्रोकर है, जो कि equity, currency, commodity, IPO, government bond और डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए सेवाएं प्रदान करता है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि Zerodha की शुरुआत कैसे हुई। nithin kamath और nikhil kamath, इन दो भाइयों ने 15 अगस्त 2010 में Zerodha की शुरुआत की। नितिन को 17 साल की उम्र से ही ट्रेडिंग में गहरी दिलचस्पी थी। कॉलेज के दिनों में इन्होंने अपना ज़्यादातर समय शेयर मार्केट में ट्रेडिंग में बिताया। यहाँ तक कि वो रात में कॉल सेंटर में काम करते थे और दिन में ट्रेडिंग करते थे। 10 से अधिक सालों तक फुल टाइम ट्रेडिंग करने के बाद नितिन ने स्टॉक ब्रोकर बनने का फैसला किया और इन्होंने अपने कस्टमर को टेक्नोलॉजी एफिशिएंट और कॉस्ट एफिशिएंट सेवाएं प्रदान करने का निर्णय लिया। इन्होंने देखा कि अन्य ब्रोकरेज फर्म द्वारा लिया जाने वाला कमीशन बहुत ज़्यादा होता था और इसके अलावा इस्तेमाल की जाने वाली तकनीक भी बहुत पुरानी थी। तो नितिन को एक स्मार्ट प्लेटफॉर्म पेश करने की आवश्यकता महसूस हुई जो कि यूजर्स को आराम से ऑनलाइन ट्रेडिंग करवाता हो। तो इन्होंने कम कमीशन पर सेवाएं प्रदान करने के बारे में सोचा। वो अधिक से अधिक यंग कस्टमर को अट्रैक्ट करना चाहते थे जो अक्सर हाई कमीशन और चार्जेस के कारण ट्रेडिंग नहीं करते थे। इसी उद्देश्य के साथ इन्होंने अपनी स्टॉक ब्रोकरेज फर्म Zerodha की शुरुआत की और आज ये सबसे बड़ी डिस्काउंट ब्रोकरिंग फर्म बन चुकी है। तो चलिए जानते हैं आखिर Zerodha को इतनी बड़ी सफलता क्यों मिली। Zerodha को फर्स्ट मूवर एडवांटेज मिला क्योंकि Zerodha भारत में पहला डिस्काउंट ब्रोकर था। और Zerodha के फाउंडर और सीईओ nithin kamath के अनुसार Zerodha ट्रेडिंग को बैरियर फ्री बनाने के लिए लॉन्च हुआ था, इसलिए इसका नाम Zerodha यानी कि नो ऑब्स्ट्रक्शन रखा। Zerodha के तेजी से विकास का एक और महत्वपूर्ण कारण है कि कंपनी न्यू आइडिया और यूनिक स्ट्रेटजी के साथ आती रहती है, जो कंपनी को अपने कॉम्पिटिटर से आगे निकलने में मदद करती है। अब Zerodha के बिजनेस मॉडल और रेवेन्यू मॉडल के बारे में जान लेते हैं।
लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट सूचना कि अगर आपको यहाँ तक वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वापस आते हैं Zerodha पे। तो Zerodha लो मार्जिन और हाई वॉल्यूम के मॉडल पे काम करता है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि Zerodha लेन देन के लिए कम से कम चार्जेस लेता है, जिसके कारण ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पर ट्रेडिंग करते हैं। बड़ी संख्या में कस्टमर से कम मात्रा में ही कलेक्शन से अच्छा रेवेन्यू प्राप्त हो जाता है। इसके अलावा कुछ अन्य ब्रोकर्स की तुलना में Zerodha जैसी ऑनलाइन डिस्काउंट ब्रोकरेज कंपनी को चलाने में भी कम लागत आती है। अब ये जान लेते हैं कि एग्जैक्टली Zerodha पैसे कैसे कमाता है। Zerodha का कोई डायरेक्ट रेवेन्यू मॉडल नहीं है। हालांकि कंपनी भारत में सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाला ट्रेडिंग नेटवर्क में से एक है। 50 लाख से भी ज़्यादा लोग इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग के लिए इस प्लेटफॉर्म का उपयोग करते हैं। कंपनी हर एक फ्यूचर एंड ऑप्शन यानी कि एफ एन ओ और इंट्राडे इक्विटी ट्रेड के लिए बीस रुपये या फिर zero point zero three percent जो भी कम हो वो चार्ज करती है। क्योंकि प्लेटफॉर्म पे बड़ी मात्रा में लेन देन होता है, जिससे कि इनका रेवेन्यू जनरेट हो जाता है। इसके अलावा कंपनी अकाउंट मेंटेनेंस के लिए सालाना तीन सौ रुपये चार्ज करती है। तो इस प्रकार Zerodha की अच्छी खासी कमाई हो जाती है। Zerodha ने तब सुर्खियां बटोरी जब इसका वैल्यूएशन एक बिलियन डॉलर हो गया था, वो भी बिना कोई बाहर के निवेशकों से पैसा जुटाए। और 2020 की हुनर ग्लोबल यूनिकॉर्न लिस्ट के अनुसार कंपनी का वैल्यूएशन तीन बिलियन डॉलर है। और Zerodha का फ्यूचर गोल है प्लेटफॉर्म की मदद से भारतीय शेयर बाजार में और नए निवेशकों को जोड़ना। देश में लॉकडाउन के दौरान Zerodha के यूजर्स बेस में काफ़ी वृद्धि हुई। यह समय इसके ग्रोथ के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि इस समय रिटेल इन्वेस्टर Zerodha के माध्यम से शेयर बाजार में पहुंचे। हैरानी की बात यह है कि Zerodha ने अपने ब्रोकरेज फर्म के लिए एडवर्टाइजमेंट या मार्केटिंग पर शायद ही कोई पैसा खर्च किया हो। वे कोई भी विज्ञापन नहीं चलाते हैं, फिर भी आज इनके 50 लाख से भी ज़्यादा यूजर्स हैं, क्योंकि Zerodha के founders word of mouth is your true marketing में विश्वास करते हैं। और साल 2020 में फॉर्ब्स लिस्ट में ये दोनों भाई इंडिया के 100 सबसे अमीर लोगों में शामिल हुए और आज nikhil kamath इंडिया के यंगेस्ट बिलियनियर हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। लाइक करें अगर वीडियो काम की लगी हो तो, और कमेंट करके बताइए कि मैं और कौन से मेंटर और बिजनेस के बारे में वीडियो बनाऊं, और शेयर करें इस वीडियो को उन लोगों के साथ जिन्हें बिजनेस में इंटरेस्ट हो या जो कुछ बड़ा करना चाहते हो लाइफ में। और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को हर संडे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए, और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें वरना आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आप वीडियो मिस कर दोगे। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो हमारे पेज Success drift को फॉलो और लाइक करना मत भूलिएगा। और फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।